कल हमने स्टार्ट कर दिया था कि राजस्थान है, राजस्थान के पास में कौन कौन से राज्य हैं, ठीक है, और उसे क्या बोलते हैं, अंतरराज्यीय सीमा। और आगे हम पढ़ने जा रहे हैं तो अभी आपको पूरा याद हो जाएगा कि राजस्थान से लगने वाले जो राज्य हैं, पांच राज्य, उनके कौन कौन से जिले हैं जो राजस्थान से सीमा बनाते हैं, राजस्थान के कौन कौन से जिले हैं जो अन्य राज्यों से सीमा बनाते हैं। याद करने के लिए तैयार हो आप? ठीक है, केवल बोर्ड पे देखोगे और याद करोगे। चलिए, ये अपना राजस्थान है और राजस्थान में आप देखो ये वाला पार्ट आपको देखना है। अब देखो ये अपना राजस्थान है और राजस्थान में अगर हम देखते हैं कि पांच राज्य हैं, और कल मैंने आपको बताया था कि पांच राज्य कौन कौन से हैं, अभी हम याद कर लेते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या बताएंगे, ये रहा पंजाब, ये कौन सा है, पंजाब। फिर दो नंबर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, हरियाणा, ठीक है। और ये तीन नंबर कौन सा हो गया यहाँ पे, उत्तर प्रदेश, तीन नंबर हो गया। और चार नंबर कौन सा हो गया है, मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश है यहां तक। और मध्य प्रदेश के बाद में ये कौन सा आ गया, गुजरात, ये पांच नंबर कौन सा हो गया, गुजरात। तो हम कह सकते हैं कि राजस्थान है, राजस्थान से अंतरराज्यीय सीमा बनाने वाले कितने राज्य हैं, पांच राज्य। अब पांच राज्य हैं, पांच राज्यों को आपको अलग अलग याद करना होगा। जैसे पहले हम याद करेंगे यहां पर कौन सा है, पंजाब। तो पंजाब के कौन कौन से जिले हैं, राजस्थान के कौन कौन से जिले हैं, यह हमको याद करना है, ठीक है। अब देखो ये अपना राजस्थान आ गया, ठीक है। अच्छे से याद करने की आपको कोशिश करनी है कि सबसे पहले हम याद ये कर लेते हैं राजस्थान के कितने जिले और अन्य राज्यों के कितने जिले। जैसे पंजाब के कितने हैं, राजस्थान के कितने हैं, हरियाणा के कितने हैं, राजस्थान के कितने हैं, यूपी के कितने हैं, राजस्थान के कितने हैं, ऐसे मध्य प्रदेश के और गुजरात के, फिर राजस्थान के। तो इसमें एक ट्रिक बन जाएगी। ट्रिक क्या बनने वाली है वो आपको याद करनी है। देखो याद कैसे करेंगे वो आपको बोर्ड पे अभी याद हो जाएगा। देखो ये यहां से लेकर गंगानगर से लेके ये हनुमानगढ़ तक, यहां पर एक नंबर है, वो कौन सा है, पंजाब। कौन सा यहां पे, पंजाब।
यहां पर पंजाब हो गया। अब देखो हमें याद ऐसे करना है कि पंजाब वाले ने दो पंच मारे राजस्थान वाले को। अब राजस्थान वाले में दम है तो ज्यादा लगा देंगे, दम नहीं है उनसे तो कम लगा देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि पंजाब वाले ने दो पंच मारे राजस्थान वाले को, और राजस्थान वाला भी कम नहीं है, कितने पंच मार दिए हैं? दो। ऐसे याद करना है। दो ही जिले कहां के हैं? पंजाब के, और दो ही कहां के हैं? राजस्थान के। पहला याद हो गया आपको, ठीक है। अब देखो आगे यहां पर कौन सा आ गया है? हरियाणा। यहां पे हरियाणा आ गया। तो जो हरियाणवी है, देखो हरियाणा यहां से हनुमानगढ़ से लेके और यहां अपने क्या आता है? भरतपुर। यहां क्या आता है? भरतपुर। यहां तक ये क्या है? हरियाणा। तो हरियाणा वाले ने राजस्थान को कितने पंच मारे? सात पंच। जानते हो पंच तो आप, ठीक है, देखा होगा आपने बॉक्सिंग में कितने पंच मारे हैं? सात। हमने भी कितने मार दिए हैं? सात। मतलब यहां पर भी बराबर है, यहां पर भी बराबर है। अब यूपी वाला भैया आ गया, ठीक है, ये देखो यहां पे ये कौन सा है? भरतपुर, और यहां धौलपुर तक। तो ये यहां पर कौन सा जाएगा? यूपी। तो यूपी वाले ने कितने मारे हैं? दो। कितने मारे? दो। और राजस्थान वाले कितने मार दिए? दो। यहां पर भी बराबर है, मतलब यूपी के भी दो जिले हैं, राजस्थान के भी दो जिले हैं। यहां तक आपको याद हो गया, ठीक है, मतलब अभी तो बराबर है। आगे देखो ये वाला पार्ट यहां से लेके यहां तक बांसवाड़ा तक, ये कौन सा है? एमपी। ये कौन सा आ गया? एमपी। तो एमपी वाले ने दस पंच मारे हैं, कितने? दस। राजस्थान वाले भी कम नहीं है, कितने? दस। ये देख लो आप, दस जिले राजस्थान के मध्य प्रदेश से सीमा बनाते हैं और मध्य प्रदेश के भी दस बनाते हैं। यहां पर भी क्या है? बराबर है। अब यहां पे गुजराती आ गया है, खाकरा खाने वाले, ठीक है, गुजराती आ गए। मीठा खाने वाले कौन आ गए? गुजराती। और ये गुजरात आ गया, और गुजरात वाले ने कितने मारे? छह। और हम भी उनसे कम नहीं है, हमने कितने मार दिए? छह। इसका मतलब सर ये तो बराबर हो गया है, ठीक है। और ऐसा ही है, देखो याद ऐसे करना है, पंजाब के दो अपने दो, हरियाणा के सात अपने सात, यूपी के दो अपने दो, और मध्य प्रदेश के कितने? दस, अपने भी कितने हो गए? दस। और यहाँ पे गुजरात के कितने हैं? छह, अपने भी कितने हैं? छह। ये तो पहले आपको याद हो गया, ठीक है। इजी भी तो है, ये आप याद भी कर लोगे और बता दोगे। अब देखो, अब ऐसा करते हैं, याद करने की कोशिश करते हैं एक एक को लेकर। पहले हम ले लेते हैं पंजाब को। पंजाब के कौन कौन से हैं, अपने कौन कौन से हैं, सारी बातें यहां पर आ जाएगी। बस आप ध्यान लगा के केवल बोर्ड पे देखना, कंप्लीट अभी पंद्रह मिनट में आपको सारे याद हो जाएंगे और आप बता दोगे। ऐसी ट्रिक बनेगी कि अभी आप है ना बता भी दोगे कि राजस्थान को तो आते हैं, अपने तो अपने होते हैं, बाकी सब क्या होते हैं? सपने होते हैं। लेकिन जो बाकी है ना वो भी आप बता दोगे कि मध्य प्रदेश के दस, ये लो लाइन से बता दोगे, क्योंकि ट्रिक बनने वाली है, ठीक है। चलिए ऐसा करते हैं, अब हम याद करते हैं एक एक को लेके।
हम घड़ी की दिशा में चल रहे हैं ऐसे। तो पहले यहां पर कौन सा आ जाएगा? पंजाब। तो पंजाब हम देखने वाले हैं। चलिए, आपको लिखने की जरूरत है नहीं क्योंकि आपके नोट्स में सब लिखा हुआ है, आपको केवल बोर्ड पे देखना है और समझना है। तो एक नंबर हम कौन सा ले रहे हैं? पंजाब। एक नंबर अपना आ गया पंजाब, पंजाब प्लस राजस्थान। चलिए सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि राजस्थान के जिले कौन कौन से हैं जो पंजाब से लगते हैं उनको याद करते हैं। जैसे यहां से लेकर यहां तक, तो एक नंबर अपना कौन सा होगा? श्री गंगानगर। यहां पे कौन सा होगा? श्री गंगानगर। ये अपना हो गया श्री गंगानगर, श्री गंगानगर हो गया। और दो नंबर अपना यहां पर कौन सा है? हनुमानगढ़। यहां पर कौन सा है? हनुमानगढ़। ये अपना हनुमानगढ़ हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि राजस्थान के जो दो जिले हैं जो पंजाब से सीमा बनाते हैं वो कौन कौन से हैं? श्री गंगानगर और ये कौन सा हो गया? हनुमानगढ़। इतना आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब देखो कि यहां ये जो बॉर्डर बन रही है पंजाब और राजस्थान की, ये है कितनी? 89 किलोमीटर, उनानबे किलोमीटर है, ऐसा आपको ध्यान रखना है। और जो पंजाब है, जो पंजाब है राजस्थान में किस दिशा की ओर है, तो आप क्या बताओगे? उत्तर दिशा में। दिशा कौन सी है? उत्तर दिशा। और ये अपना यहां पर क्या आ गया है? पंजाब। ये कौन सा है यहां पे? पंजाब। अब देखो, अब पंजाब के आपको याद करने कि पंजाब के कौन कौन से जिले हैं जो राजस्थान से सीमा बनाते हैं, ठीक है। तो हम याद कर लेते हैं। पहले यहां पर कौन सा आएगा? फाजिलका। एक नंबर कौन सा आएगा? फाजिलका। एक नंबर कौन सा आ गया? फाजिलका। और दो नंबर यहां आने वाला है मुक्तसर। कौन सा आएगा? मुक्तसर। ये आ गया फाजिलका और ये आ गया मुक्तसर। कहां दिक्कत आ रही है आपको? दो ही तो याद करने, हमारे तो हमको याद है, पहले गंगानगर है, बाद में कौन सा है? हनुमानगढ़ है। और पंजाब का पहला कौन सा आएगा? फाजिलका, बाद में कौन सा आएगा? मुक्तसर। ये हम क्रम से पढ़ रहे हैं, राजस्थान का भी क्रम आ रहा है और पंजाब का भी क्या आ रहा है? क्रम आ रहा है। क्या आपको दो दो याद हो गए? ठीक है। अब और आपसे पूछे तो क्या पूछ लेंगे? देखो कि पंजाब से सर्वाधिक सीमा कौन सा बनाता है? राजस्थान का जिला श्री गंगानगर। कौन सा बनाता है? श्री गंगानगर। तो ये सर्वाधिक कौन बनाता है? श्री गंगानगर। तो न्यूनतम ऑटोमेटिक कौन सा हो गया है? हनुमानगढ़। ये लो न्यूनतम हो गया। दिक्कत आ रही है? नहीं आ रही। जो ऊपर वाला है सर्वाधिक, नीचे वाला क्या है? न्यूनतम। बस ऐसा कैसा वहां है। सर्वाधिक कौन सा बनाता है? फाजिलका। सर्वाधिक कौन सा बनाता है? फाजिलका। और न्यूनतम कौन सा बना रहा है? मुक्तसर। न्यूनतम कौन सा बना रहा है? मुक्तसर।
इसके अलावा कुछ है ही नहीं। कंप्लीट मैंने आपको बता दिया है। देखो यहां पे कितना है लंबाई सीमा के हिसाब से 89 किलोमीटर, याद हो गया। दो जिले फाजिलका मुक्तसर याद हो गया। राजस्थान के गंगानगर हो गया और हनुमानगढ़ याद हो गया। बड़ा कौन सा है सीमा के हिसाब से देखे ना, ठीक है। सबसे ज्यादा लंबाई किसकी है तो क्या बताओगे? श्री गंगानगर की। न्यूनतम किसकी है? हनुमानगढ़ की। और वहां सर्वाधिक किसकी है? फाजिलका की। और न्यूनतम किसकी है? मुक्तसर की। और दिशा कौन सी है? उत्तर दिशा। हो गया पंजाब, ठीक है। ट्रिक बनाने की जरूरत पड़ी नहीं यहाँ पे, हमने याद कर लिया है। चलिए अब इससे आगे हम बढ़ जाते हैं। अब बताओ दो नंबर कौन सा आने वाला है? हरियाणा। अब कौन सा आने वाला है? हरियाणा। अब यहां पे हरियाणा में सात जिले आएंगे, फिर आपको याद करने में जोर आएगा। आएगा जोर? नहीं आएगा, नहीं आने वाला जोर। दो नंबर। अब यहां पर क्या होगा? एक तो होगा हरियाणा और प्लस हम क्या कर रहे हैं अपना राजस्थान। चलिए ऐसा करते हैं, सबसे पहले हम याद करते हैं राजस्थान के कौन कौन से जिले हैं। देखो क्रम से याद करना, आपको जिले भी याद हो जाएंगे जो बॉर्डर पे है साथ में, और सीमा पर किस राज्य से कौन सा जिला बना रहा है वो भी याद हो जाएगा। चलो यहां देखो, अच्छा यहां तक, यहां तक हो गया था हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ एक ऐसा जिला है जो पंजाब से भी लगाता है, हरियाणा से भी लगाता है। तो हम स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले अपना यहां पर क्या आएगा? हनुमानगढ़। तो ये हनुमानगढ़ आ गया अपना, ठीक है। हनुमानगढ़ के बाद में दो नंबर कौन सा आएगा? चूरू। कौन सा आएगा? चूरू। चूरू आ गया। और तीन नंबर आएगा झुंझुनू। तीन नंबर कौन सा आएगा? झुंझुनू। और चार नंबर कौन सा आ जाएगा? सीकर। चार नंबर कौन सा आ जाएगा? सीकर। सीकर। पांच नंबर कौन सा आ जाएगा? जयपुर। ये कौन सा आ गया अपना? जयपुर। जयपुर आ गया, ठीक है। अब देखो छह नंबर कौन सा आ जाएगा? अलवर। यहां पर कौन सा आ गया? अलवर आ गया। और सात नंबर कौन सा आ जाएगा? भरतपुर। और हमने कितना देखा था? सात ही तो थे अपने साथ थे ना, ठीक है। और एक क्रम भी है, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर और भरतपुर। पहले आपको याद करना है राजस्थान के, राजस्थान का आपको इसे याद करना है, फिर आपको बताना है कि यहां पास में यहां पे राज्य कौन सा है? हरियाणा। यहां पे कौन सा है? हरियाणा। ये हरियाणा आ गया। हरियाणा राजस्थान से सीमा कितनी बनाता है? बारह सौ बासठ किलोमीटर। कितनी है? बारह सौ बासठ किलोमीटर। और राजस्थान की किस दिशा में आता है? देखो ये दिशा उत्तर पूर्व। दिशा कौन सी है? उत्तर पूर्व। उत्तर पूर्व में आता है हरियाणा। इतना आपने याद कर लिया। बस अब याद करने का है कि हरियाणा के कौन कौन से जिले हैं। सर साथ याद कैसे करेंगे? देखो याद कैसे करेंगे, याद हम ऐसे करेंगे। पहले क्या करेंगे, यहां पे मैं लिख देता हूं कौन कौन से हैं, फिर मैं एक ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक के हिसाब से आपको याद करना है, और मैं क्रम से बता रहा हूं आपको, ठीक है। देखो सबसे पहले सिरसा, क्या नाम है? सिरसा, ठीक है। फिर दो नंबर है फतेहाबाद, पहले सुन लो आप, क्या नाम है? फतेहाबाद, ठीक है। तीन नंबर, तीन नंबर क्या है? हिसार, क्या है? हिसार। तीन नंबर क्या आ गया? हिसार। चार नंबर, चार नंबर है भिवानी, क्या है? भिवानी, भिवानी, ठीक है, भिवानी आ गया। पांच नंबर, पांच नंबर है महेंद्रगढ़, क्या है? महेंद्रगढ़। पांच नंबर क्या आ गया है? महेंद्रगढ़। और छह नंबर यहां पर आ जाएगा रेवाड़ी, क्या आ जाएगा? रेवाड़ी, रेवाड़ी आ गया, ठीक है। और फिर सात नंबर यहां पर क्या आ जाएगा? मेवात, क्या आ जाएगा? मेवात। और मेवात तो कहीं बोलते हैं नूह है, क्या बोलते हैं? नूह है। कितने हो गए? सात। अब देखो मैं आपको जो बता रहा हूं ना वो क्रम के हिसाब से बता रहा हूं कि वास्तव में सीमा पर कौन कौन से हैं। सर हमें कैसे पता चलेगा कि सर आपने ये सही बताया है, ये पढ़ाते बोल देना कि बताओ पहले, तो पहले मैं पंजाब के बताऊंगा आपको, पंजाब का मैं बता के, फिर हरियाणा का मैं बताऊंगा आपको, जैसे राजस्थान का है ना वैसे, तो आपको चल जाएगा पता कि सर आपने बिल्कुल सही लिखा है, ठीक है ना। तो अभी बताने वाला हूं पंजाब का, फिर क्या देखेंगे हम हरियाणा का। चलो अब हम याद कर लेते हैं कि सर हमने ऐसा तो लिख देंगे लेकिन याद होगा नहीं, वापस भूल जाएंगे, थोड़ा याद करवाने की कोशिश करो आप, करते हैं कोशिश, ठीक है। देखो याद ऐसे करना है कि ये सात जिले हैं। अच्छा सबसे ऊपर क्या होता है? सिर होता है। क्या होता है? सिर, या पैर होते हैं? सिर होता है। सबसे ऊपर क्या होता है? सिर होता है। प्राचीन काल की बात है, ठीक है, जब लड़ाइयां होती थी, सुना आपने महाराणा प्रताप है, राणा सांगा है, ठीक है, प्रताप सिंह जी, ठीक है, कौन है? महाराणा प्रताप है, महेंद्र प्रताप सिंह, नाम सुना आपने ऐसा, ठीक है, बहुत सारे नाम हुए ऐसे। चलो अब देखो सबसे ऊपर क्या होता है? सिर होता है। अगर सिर को काट दिया है तो फतेह होगी, क्या होगी? फतेह। ऐसा आपको याद हो जाएगा। सबसे ऊपर क्या है? सिर है, और सिर को काट दिया है तो फतेह हो जाएगी। अगर फतेह होगी ना तो ही जीवन में सार है। क्या है? सार है। सार है तो हिसार है। अगर फतेह नहीं हुई है, हार गए हो तो जीवन में कुछ भी नहीं है। अगर आपने सिर काटा है तो आपकी फतेह होगी, फतेह होगी तो जीवन में क्या है? सार है। अच्छा, जितने भी राजा महाराजा है, जब भी वो जाते थे लड़ने के लिए, सिर काट के आ रहे हैं और फतेह करके आ रहे हैं, जीवन में सार हो गया है, ठीक है ना। फिर वो क्या करते थे? माता जी के मंदिर में जाते थे। माँ भवानी कौन आती थी? माँ भवानी। तो फतेह हो गई है, जीवन में सार है, कहां जाएंगे? माँ भवानी के मंदिर में। भवानी से भिवानी। अब भिवानी है या भवानी माता है तो वहां पे कौन सा योद्धा है वो जा रहा है? महेंद्र प्रताप सिंह। क्या नाम है इनका? महेंद्र प्रताप सिंह। तो नाम क्या हो गया? महेंद्रगढ़।
अब महेंद्र प्रताप सिंह है, ऐसे तो जाएंगे नहीं खाली हाथ, प्रसाद लेके जाएंगे। क्या लेके जाएंगे? प्रसाद। प्रसाद में क्या ले जाएंगे? रेवड़ी, जानते हो रेवड़ी और मेवा, रेवड़ी और मेवा, ठीक है। पहले क्या ले जाएंगे? रेवड़ी, बाद में क्या ले जाएंगे? मेवा। मेवा से मेवात और रेवड़ी से रेवाड़ी, और महेंद्र प्रताप सिंह से महेंद्रगढ़, मां भवानी से भिवानी। सिर कट गया तो क्या हो गई? फतेह हो गई। और फतेह हो गई तो जीवन में क्या है? सार है। भूल पाओगे आप? ठीक है, कभी नहीं भूलोगे। ऐसे याद करना है। ऊपर सिर है, फतेह हो गई है, जीवन में सार है। फिर क्या जाएंगे? मां भवानी के पास। कौन जाएगा? महेंद्र। क्या ले जाएगा? रेवड़ी और मेवा। ये लो खाओ मेवा, ठीक है, याद हो गया आपको? ठीक है, चलो अब देखो इससे आगे। तो पहले मैं आपको है ना पंजाब का दिखा रहा हूं। मैंने कहा ना मैं दिखाने वाला हूं आपको पंजाब के जिले कौन कौन से हैं। अभी आप देखो, सबसे पहले पंजाब ही देख लो कि सर आपने सही बताया कि नहीं बताया। देख लो आप, पहले कौन सा है? फाजिलका, और बाद में कौन सा है? मुक्तसर। राज्य कौन सा है? राजस्थान। दो ही तो है। तो पहला कौन सा हो गया? पंजाब, ठीक है। मैंने ये तो बताया था पहले, सर्वाधिक कौन सा? फाजिलका, और सबसे कम कौन सा है? मुक्तसर। ये मुक्तसर है, ये कौन सा है? फाजिलका है, ठीक है। चलिए, ये तो पंजाब वाला हो गया है। अब देखो, और ये आ गया अपना हरियाणा, ये हरियाणा आ गया। देखो आप हरियाणा में सबसे पहले कौन सा आ गया है? सिरसा। सिरसा है ना ऊपर, ठीक है। फिर कौन सा है? फतेहाबाद। बाद में क्या है? हिसार। बाद में क्या है? भिवानी। बाद में क्या है? महेंद्रगढ़। बाद में क्या है? रेवाड़ी। और बाद में क्या है? मेवात। गुड़गांव सीमा अब नहीं बनाता है। देख लो आप, ये गुड़गांव अलग ही है, बीच में देखो ये सीमा इनकी है ना, रेवाड़ी की मेवात से मिल गई है। इसका मतलब जो हम क्रम से देख रहे हैं वो बिल्कुल सही है। देखो ट्रिक बन गई नहीं यहाँ पे, ये रहा सिरसा, बाद में क्या है? फतेह हो गई है, बाद में सार है, बाद में मां भवानी आ गई, महेंद्र प्रताप सिंह आ गया, बाद में रेवड़ी ले जा रहा है, और क्या है? मेवा। समझ में आ गया? ठीक है, अब तो कंफ्यूजन नहीं है। चलो चलिए, अब क्या पढ़ने वाले हैं? मध्य प्रदेश। सर हरियाणा तो याद हो गया था, वो तो सात ही थे, अब तो दस आने वाले हैं। सर ये कैसे याद होंगे? जैसे वो याद हुए ऐसे ये भी याद हो जाएंगे। चलिए अब ऐसा करते हैं, सबसे पहले देखते हैं राजस्थान के कौन कौन से हैं। अच्छा, हमने पंजाब याद कर लिया है, हरियाणा याद कर लिया है, अब कौन सा आ गया? यूपी। पहले क्या आएगा? यूपी।
यूपी को क्यों छोड़ रहे हो आप छोटे से सीमा वाले क्षेत्र को? ये अपना यूपी, यहीं पर याद कर लेते हैं यूपी को। देखो अगर हम बात करें कि अब तीन नंबर कौन सा आ जाता है? उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश मतलब यूपी प्लस राजस्थान। अब देखो राजस्थान और यूपी की सीमा है वो कितनी है, तो क्या बताओगे? आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर, आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर। और जो यूपी है ना वो कहां आता है? ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट किसका है? यूपी का। और दिशा कौन सी हो गई है? पूर्व दिशा। कौन सी हो गई? पूर्व दिशा। समझ में आ गया? ठीक है। अब देखो पहले हम याद करते हैं राजस्थान। तो राजस्थान का एक नंबर तो यहां पर आएगा भरतपुर। कौन सा आएगा? भरतपुर। भरतपुर आ गया, ठीक है। और दो नंबर यहां आने वाला है, ये कौन सा है? धौलपुर। तो भरतपुर है और धौलपुर है, ये सीमा किससे बनाते हैं? यूपी से। ऐसा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यूपी से सीमा बनाते हैं। एक बात ध्यान रखना, जब हरियाणा हमने पढ़ा था ना, तो हरियाणा में महेंद्र, महेंद्र बहुत लंबा है, महेंद्र बहुत लंबा है, तो महेंद्रगढ़ है ना राजस्थान से सर्वाधिक सीमा बनाता है पहला। और जो फतेहाबाद है ना, फतेहाबाद वो राजस्थान से न्यूनतम सीमा बनाता है। ऐसा हम याद कर लेंगे, ठीक है, नोट्स में लिखा हुआ है। उसके अलावा राजस्थान का हनुमानगढ़, राजस्थान का हनुमानगढ़ है ना, वो हरियाणा से सर्वाधिक सीमा बनाता है और न्यूनतम बनाता है जयपुर। कौन सा? जयपुर। नोट्स में लिखा हुआ है, फिर भी मैंने आपको बता दिया। अब देखो यहां पर अगर यहां की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर सर्वाधिक सीमा कौन सा बनाता है? भरतपुर। ऊपर वाला है सर्वाधिक बना रहा है, ऐसा आपको ध्यान रखना है। फिर न्यूनतम कौन सा बना रहा है? धौलपुर। ऐसा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो अगर हम बात करते हैं कि यूपी वाला भैया यहां पर कितने हैं? दो है। तो पहले यहां पर आएगा मथुरा। कौन सा आएगा? मथुरा। ये यहां पर आ गया है मथुरा। भगवान कृष्ण तो आपने आराधना की होगी, तो ये मथुरा वाला पार्ट अपने पास में ही तो है, ठीक है। और फिर यह दो नंबर कौन सा है? यहां पर है आगरा। यहां पर क्या है? आगरा। और आगरा में क्या है? ताजमहल। कौन ताजमहल देख के आया है? ठीक है, मैं भी देख के आया था। ऐसी जगह वास्तव में अगर भारत में देखें ना, देखने लायक क्या है? ताजमहल ही है। कभी भी आप जाओ भरतपुर धौलपुर, थोड़ा पास में पड़ता है अपना आगरा, और पास में क्या पड़ता है? मथुरा। दोनों जगह पास में है ना, तो मथुरा जाके आओ और बाद में कहां जाके आओ? आगरा। आगरा में क्या देखना है? एक तो ताजमहल, एक आगरा का किला, जो लाल किला है ना आगरा का, बहुत बढ़िया है। उसके अलावा फतेहपुर सीकरी, क्या है? फतेहपुर सीकरी, और एक आगरा का पेटा लेके आना है, ठीक है। चलो अब देखो, तो ये पूर्व दिशा हो गई, ये अपना क्या हो गया है? मथुरा हो गया है, ये क्या हो गया है? आगरा। चलो एक तथ्य और याद कर लो कि यूपी के दो जिले हैं, इनमें सर्वाधिक सीमा कौन सा बनाता है? आगरा। और न्यूनतम कौन सा बनाता है? मथुरा। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ उल्टा हो गया है, सर्वाधिक कौन सा बना रहा है यहाँ पे? भरतपुर। न्यूनतम कौन सा? धौलपुर। लेकिन ऊपर कौन सा आता है? मथुरा, वो न्यूनतम, और सर्वाधिक कौन सा बनाता है? आगरा। बता दोगे ना आप? ये अपना यूपी हो गया है, ठीक है। अब यूपी में मैं आपको यूपी का थोड़ा मैप दिखा देता हूं कि पहले आगरा आता है कि नहीं, पहले मथुरा आता है कि नहीं आता है, बाद में आगरा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो, ये क्या आ गया अपना यूपी आ गया। अब देखो, अगर हम बात करते हैं यूपी की, अपना राजस्थान कहां है? ये रहा राजस्थान, दिख गया आपको, ठीक है। राजस्थान से देखो एक सौ कौन सा है? मथुरा, ये मथुरा, और ये कौन सा है? आगरा। देख लो आप, केवल ये आगरा यहां तक आ गया, मतलब दो जिले आते हैं। पहले कौन सा आता है? मथुरा आता है, और बाद में कौन सा आता है? आगरा। ऊपर कौन सा आ गया? हरियाणा। इसका मतलब केवल दो जिले हैं वो राजस्थान से सीमा बनाते हैं। और अपने देख लो आप, यहां पर कौन सा आएगा? धौलपुर, और यहां पर कौन सा आ जाएगा? भरतपुर। ऐसा आपको ध्यान रखना है। चलिए, अब आने वाला है जोर। जोर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अब तक जोर नहीं आया तो अब क्या आने वाला है? देखो चार नंबर आ गया अपना, और कौन सा है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश प्लस राजस्थान। मध्य प्रदेश और राजस्थान की जो सीमा लगती है वो सर्वाधिक है, और वो कितनी है? 1600 किलोमीटर। कितनी है? 1600 किलोमीटर। बस एक क्वेश्चन आप ये अलग से याद कर लेना कि राजस्थान सर्वाधिक सीमा किस राज्य से बनाता है? मध्य प्रदेश से। याद कर लिया आपने। और सबसे कम पंजाब, 89 किलोमीटर, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करते हैं सबसे पहले कि पहले हम देखते हैं दिशा। दिशा की हम बात करें तो बांसवाड़ा यहां तक, और यहां ये अपना धौलपुर है, यहां तक जो ये क्षेत्र बना हुआ था ये कौन सा है? मध्य प्रदेश का। देखो मैंने साथ में आपको ये नहीं बता रहा हूं मैं कि धौलपुर है वो मध्य प्रदेश से भी लगाता है, यूपी से भी लगाता है। ये वाला पार्ट आगे आने वाला है, इसीलिए वो मैं बाद में बताऊंगा आपको। अभी तो हम केवल पूरा एक बार देख लेते हैं, ठीक है। फिर मैं बताऊंगा कि विशेषता क्या है। तो विशेषता में आएगा कि हनुमानगढ़ एक ऐसा जिला है जो पंजाब से भी लगाता है और हरियाणा से भी लगाता है, लगा रहा था ना। अब यहां पर कौन सा आ गया है? देखो पहला आएगा भरतपुर। भरतपुर है जो हरियाणा से भी लगाता है और यूपी से भी लगाता है। अब आ गया है धौलपुर। धौलपुर यूपी से भी और मध्य प्रदेश से भी। ये पार्ट आगे आने वाला है, मतलब हम क्रम से पढ़ रहे हैं। जब हम आगे बढ़ेंगे ना, कंप्लीट rajasthan geography में आपको राजस्थान का परिचय याद हो जाएगा। आगे देखो, अब हम देख लेते हैं राजस्थान के कितने जिले हैं जी, दस है। लेकिन दिशा हम देख रहे हैं, ये दिशा कौन सी है, ये दक्षिण है, और ये कौन सी है, पूर्व। इसका मतलब ये हुआ कि जो अपना ये एमपी है वो किस दिशा में आता है, तो क्या बताओगे आप, पहले क्या बताओगे, दक्षिण, और क्या है, पूर्व। पेपर में आएगा तो बता दोगे ना आप, ठीक है। अब हम राजस्थान के जिले याद करते हैं, तो याद करने का तरीका एक ही है कि आपको क्रम से ऐसे बढ़ना है। और कल मैंने आपको याद करवाने की कोशिश की थी, मेरी कोशिश सफल हुई है? पूछ लूं मैं आपसे, ठीक है। चलो ऐसा करते हैं, पहले एक बार पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपसे पूछूंगा। एक नंबर यहां पे कौन सा है, धौलपुर। ये कौन सा आ गया, धौलपुर। फिर दो नंबर यहां पर आएगा, ये कौन सा है, करौली। ये कौन सा आ गया, करौली। और तीन नंबर यहां पे कौन सा है, सवाई माधोपुर। ये कौन सा है, सवाई माधोपुर। तो ये तीन पट्टी वाले, बीहड़ पट्टी है, उत्खात भूमि है, ये आपने बता दिया है, समझ गए। अब देखो आगे चार नंबर यहां पे कौन सा है, कोटा। यहां पे कौन सा है, कोटा। ये कोटा हो गया। अब देखो कोटा में आप ध्यान रखना, कोटा मध्य प्रदेश से यहां पर भी सीमा बनाता है और यहां पर भी सीमा बनाता है। कोटा, कोटा में यह भी ध्यान रखना है, देखो यहां पर चित्तौड़गढ़ भी आएगा, लेकिन चित्तौड़गढ़ का जो पार्ट है ना वो बीच में टूटा हुआ है, बीच में भीलवाड़ा आ गया, इधर चित्तौड़गढ़ आ गया, वापस चित्तौड़गढ़ आ गया, लेकिन सतत कौन सा है, कोटा। कोटा देखो इधर पूरा का पूरा लंबा बना हुआ है, इधर भी बना रहा है, इधर भी बना रहा है। लेकिन चित्तौड़गढ़ की बात करें ना, यहां चित्तौड़गढ़ है, वापस भीलवाड़ा आ गया और वापस क्या आ गया, चित्तौड़गढ़। ये बात आप थोड़ी ध्यान रखना, ठीक है। तो यहां पे चार नंबर कौन सा आ गया जी, कोटा। फिर पांच नंबर कौन सा है, बारह। यहां पे कौन सा है, बारह। और छह नंबर कौन सा है, झालावाड़। यहां पर कौन सा आ गया, झालावाड़, ठीक है। अब देखो अब हम क्या करेंगे, वैसे यहां पे चित्तौड़गढ़ आ गया, अभी हम नहीं ले रहे हैं, ठीक है ना, छोटा सा पार्ट है, हम यहां काउंट कर लेंगे। तो ये हो गया। फिर यहां पे थोड़ी सी सीमा बनाने वाला, ठीक है ना, सात नंबर, यहां कौन सा है, भीलवाड़ा। कौन सा वाड़ा, भीलवाड़ा। ये लो भीलवाड़ा, ठीक है। अब यहां पर वापस क्या आएगा, आठ नंबर चित्तौड़गढ़। ये कौन सा आ गया, चित्तौड़गढ़, ध्यान रखना चित्तौड़गढ़। और फिर ये नौ नंबर कौन सा आ गया है, प्रतापगढ़। ये कौन सा आ गया, प्रतापगढ़, ठीक है। और दस नंबर कौन सा आ गया है, बांसवाड़ा। ये क्या आ गया, बांसवाड़ा, ठीक है। अब देखो दस जिले राजस्थान के, वो तो आपको ऐसे ही याद हो गए। अब दस याद करने हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के अगर हम याद करते हैं तो सबसे पहले ऐसा करते हैं कि मैं लिख देता हूं, फिर मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक से आपको कंप्लीट याद हो जाएगा। देखो अगर हम बात करते हैं, एक नंबर आएगा मुरैना। क्या आएगा, मुरैना। डाकुओं के लिए प्रसिद्ध है मुरैना, ये ना बीहड़ भूमि है, चंबल के डाकू पाए जाते हैं यहाँ पे। आगे देखो दो नंबर, दो नंबर ये आएगा, और ये है श्योपुर। ये कौन सा है, श्योपुर।
श्योपुर हो गया। और फिर तीन नंबर यहां आएगा और ये है शिवपुर। ये कौन सा है? शिवपुर, शिवपुर या शिवपुरी, ठीक है। आगे देखो, फिर यहां पे चार नंबर, यहां पर आएगा गुना, यहां पर क्या आएगा? गुना। और पांच नंबर आएगा राजगढ़, क्या आएगा? राजगढ़, ये राजगढ़ आ गया, ठीक है। गुना है, राजगढ़ है। और फिर यहां पे छह नंबर है अग्र मालवा, क्या है? अग्र मालवा, यहां पर है अग्र मालवा, ठीक है, अग्र मालवा हो गया। अब देखो, अब सीमा के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, वास्तव में जैसे बना हुआ है, अग्र मालवा आ गया। फिर यहां पे देखो ऐसे बना हुआ है रतलाम, क्या आता है यहां पे? रतलाम, सात नंबर, यहां पर क्या आएगा? रतलाम, रतलाम आ गया, ठीक है। और ये जो बीच वाला पार्ट है यहाँ पे, यहाँ पे आठ नंबर, यहाँ है मंदसौर, यहाँ पर क्या है? मंदसौर। तो मैं यहां लेकर आ रहा हूं मंदसौर को, यहां पर कौन सा आ गया? मंदसौर, मंदसौर आ गया, ठीक है। और ये नौ नंबर यहां पर, ये है नीमच, ये क्या है? नीमच, यहां पर क्या आ जाएगा? नीमच, ये नीमच आ गया। नीमच पहले छावनी थी जो राजस्थान में आती थी। राजस्थान की जो क्रांति, भारत की क्रांति हुई ना अट्ठारह सत्तावन की क्रांति, तो राजस्थान में छह सैनिक छावनियां थी, उनमें से एक कहां चली गई वर्तमान में? मध्य प्रदेश में। ये सैनिक छावनी थी, ध्यान रखना, नीमच। फिर आप देखो ये वाला पार्ट यहां पे दस नंबर आ जाएगा और यहां पर है झाबुआ, क्या नाम है? झाबुआ, यहां बुआ जी है, झाबुआ, बुआ जी है, ठीक है। देखो अच्छा, ऐसे आपको याद करना है तो याद कर लेना आप, ठीक है, याद नहीं होगा ना इसीलिए तो मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं और आपको अभी याद हो जाएगा। चलो हम देख लेते हैं कि ये दस जिले हैं, हमको याद करना है। अच्छा, आपने क्रिकेट का मैच देखा कभी? एक खिलाड़ी आता है ना सुरेश रैना, क्या आता है? सुरेश रैना। तो पहले कौन आ रहा है? रैना। मुरैना में क्या है? रैना, ठीक है। तो सुरेश रैना, अब वो क्रिकेट खेलता है, इतना प्रसिद्ध है कि लोग बुलाते हैं उसे शो पे, बड़े बड़े शो होते हैं ना उसमें बुलाते हैं। तो रैना क्या करता है? शो करता है। भाई रैना शो करता है, रैना ऐसे नहीं आता है, रैना पैसे लेता है शो के, एक करोड़ दो करोड़। अब रैना शो कर रहा है, पैसे कमा रहा है। अब कोई भी हो, जब पैसे कमाते हैं ना, बाद में भगवान के मंदिर में जाते हैं। तो रैना क्या करता है? शो करता है और बाद में कहां जाता है? भगवान शिव के मंदिर में जाता है। अब क्या हुआ, रैना मंदिर में गया और वहां पर क्या है? गुनाह हो रहा है। क्या हो रहा है? गुनाह हो रहा है। देखो मंदिर में क्या हो रहा था? गुनाह हो रहा था। और गुनाह कौन कर रहा है? राज कर रहा है, राज कर रहा है। जानते हो राज को? ठीक है। क, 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 करण जानते हो आप राज को? ठीक है। अच्छा, राज फिल्म देखी आपने, राज वाली? तो राज क्या कर रहा है यहाँ पे? गुनाह कर रहा है। और गुनाह क्या कर रहा है? अगरबत्ती नहीं कर रहा है। क्या नहीं कर रहा है? अगरबत्ती।
भाई शिवजी के मंदिर में क्या करना चाहिए? अगरबत्ती करनी चाहिए। यहाँ गुनाह कर रहा है, अगरबत्ती नहीं कर रहा है। और आपको ध्यान रखना है वो यहां पर क्या कर रहा है? रात में शोर कर रहा है। क्या कर रहा है? रात में शोर कर रहा है। अगर मालवा रतलाम से रात, बाद में आठ नंबर कौन सा है? मंदसौर। तो रात में क्या कर रहा है? शोर कर रहा है। और शोर ऐसे नहीं कर रहा है, नीम के पेड़ के ऊपर चढ़ा हुआ है और फिर क्या कर रहा है? शोर कर रहा है। देखो यार, रात में शोर कर रहा है और नीम के पेड़ के ऊपर शोर कर रहा है। उसकी बुआ बोल रही है, अरे नीचे बढ़ रहा है, ठीक है। कौन बोल रही है? उसकी बुआ। फिर भी वो नहीं आ रहा है। याद हुआ आपको? देखो ऐसे याद करना है कि रेना है, शो करता है, शिवजी के मंदिर में गया और वहां पर क्या हो रहा है? गुनाह हो रहा है। गुनाह कौन कर रहा है? राज कर रहा है। क्या गुनाह कर रहा है? अगरबत्ती नहीं कर रहा है। और रात में क्या कर रहा है? शोर कर रहा है। शोर कहां कर रहा है? नीम के पेड़ पे चढ़ के। और बुआ क्या कह रही है? नीचे बढ़ रहे, ठीक है। और बुआ से जा बुआ, समझ गए आप? ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करोगे कि दस जितने भी जिले हैं वो आप याद कर लोगे। मेरे हिसाब से अगर ये ट्रिक अगर आपको याद हो गई है और पेपर में क्वेश्चन आ गया, आप ऑप्शन नहीं देखोगे, डायरेक्ट बुआ जी को कहाँ है बुआ जी, ठीक है, ढूंढोगे ना, ठीक है। आगे देखो, अच्छा इतना तो आपको याद हो गया है। अब सुनो, अगर हम बात करते हैं कि ये राजस्थान के दस जिले हैं, राजस्थान के दस जिलों में सर्वाधिक सीमा बनाता है झालावाड़। कौन सा? झालावाड़। याद कर लेना। अगर हम बात करते हैं ना अंतर्राज्यीय जितने भी जिले हैं, पंजाब के, यूपी के जितने भी जिले आते हैं जो राजस्थान के अन्य राज्यों से सीमा बना रहे हैं, उनमें सर्वाधिक कौन सा? झालावाड़। और न्यूनतम बनाता है बाड़मेर। कौन सा? बाड़मेर। वो जो गुजरात से बना रहा है ना, वो ध्यान रख लेना। राजस्थान का अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला, सबसे लंबी अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? झालावाड़, जो मध्य प्रदेश से बनाता है। और सबसे कम बनाता है बाड़मेर, जो कहां से बनाता है? गुजरात से। याद हुआ ना, वो ऑल ओवर बता रहा हूं मैं आपको। अगर हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की, देखो तो मध्य प्रदेश से सबसे ज्यादा कौन सा बना रहा है? झालावाड़। और सबसे कम बना रहा है भीलवाड़ा। केवल थोड़ी सी यहां पे कौन बना रहा है? भीलवाड़ा। ये तथ्य आपको याद हुआ। अब हम बात करते हैं कि यहां पे दस किनके आगे हैं? मध्य प्रदेश के। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक कौन सा बनाता है? नीमच। कौन सा? नीमच। नीम क्या है? लंबा है। याद कर लेना, ऐसे भूल गए तो। नीम कैसा है? लंबा। सर्वाधिक लंबी सीमा कौन बनाता है? नीमच। और बुआजी है छोटी सी। बुआजी कैसी है? छोटी सी। तो सबसे कम झाबुआ, राजस्थान से झाबुआ सबसे कम सीमा बनाता है। हमने ट्रिक बना ली है कि नीम तो क्या है? लंबा है, और बुआजी कैसी है? छोटी सी है। याद हो गया आपको? ठीक है। अब देखो, अब साथ में एक बात याद कर लेना जी, यहां पे देखो ये अपना जो कोटा है ना, ये कोटा क्या करता है कि दो बार सीमा बनाता है।
कितनी बार? दो बार। और यहाँ पे पास में ये चित्तौड़गढ़ है, ये भी कितनी बार बनाता है? दो बार। ये आपको ध्यान रखना है। और बीच में थोड़ा कौन सा आ जाता है यहाँ पे? भीलवाड़ा। अब मैं आपको मैप दिखा देता हूं, जो मैंने आपको नाम बताया ना वो बिल्कुल सही नाम है। यहां देखो, ये लिखा है मोरेना, सही नाम तो क्या है? मुरैना, ठीक है। ये क्या है? मुरैना। फिर क्या यहाँ पे शिवपुर, इसका नाम आता है श्योपुर। देखो यहाँ पर क्या है? शिवपुरी, यहाँ लिखा है श्योपुर, क्या नाम है? श्योपुर, थोड़ा गलत दिखा रहा है ये। यहाँ पर क्या है? श्योपुर, ठीक है। और यहाँ पर क्या है? शिवपुरी। यहाँ पर क्या है? गुना। यहाँ पर क्या है? राजगढ़। यहाँ पर क्या है? अग्रमालवा। अब देखो ये थोड़ी सी सीमा पहले किसकी आ रही है? रतलाम। बाद में कौन सा है? मंदसौर। बाद में क्या है? नीमच। अच्छा ये गलत है कि नहीं है? ये लिखा है नीमूच, आपने पढ़ा कभी नीमूच? नीमच होता है, क्या होता है? नीमच। और यहाँ पे श्योपुर है, क्या है? श्योपुर, ठीक है। आगे देखो ये यहाँ पर कौन सी है? झाबुआ। तो बुआ कैसी है? छोटी सी, जो बांसवाड़े से सीमा बना रहा है। बस ये दस जिले आपको ऐसे याद कर लेना है, ठीक है। और याद हो गई है, याद क्या करना है अब? अब तो गुजरात के याद करने हैं। चलिए अब अपना क्या आ गया है? गुजरात आ गया है। गुजरात के बारे में याद करने वाले हैं। चलिए अगर हम देखें पांच नंबर तो कौन सा आ गया अपना यहाँ पे? गुजरात। गुजरात आ गया। गुजरात प्लस हम क्या देख रहे हैं? राजस्थान। तो इन दोनों की सीमा कितनी है? एक हजार बाईस किलोमीटर। कितनी है? एक हजार बाईस किलोमीटर। पहले याद आपको ये करना है कि एक हजार बाईस किलोमीटर। अब देखो अगर हम बात करते हैं कि यहां से बांसवाड़ा से लेके और ये जो अपना बाड़मेर है यहां तक ये गुजरात है। तो गुजरात किस दिशा में आ गया? यहां पर क्या है? दक्षिण। और ये कौन सा हो गया यहां पे? पश्चिम। तो दिशा क्या बताओगे आप? दक्षिण पश्चिम में एक राज्य है और वो कौन सा है? गुजरात है। अब हमको याद करना होगा पहले राजस्थान के कौन कौन से जिले हैं, जो छह मैंने आपको बताया ना, छह हैं, वो कौन कौन से वो याद करने हैं। फिर हमको याद करने हैं गुजरात के, ठीक है। तो पहले हम याद कर लेते हैं राजस्थान वाले। राजस्थान में पहले यहां पर कौन सा है? बांसवाड़ा। ये कौन सा हो गया? बांसवाड़ा। दो नंबर यहां पे कौन सा हो गया है? डूंगरपुर। यहां कौन सा हो गया है? डूंगरपुर। ये डूंगरपुर हो गया है, ठीक है। अब देखो डूंगरपुर के बाद में तीन नंबर कौन सा आता है यहां पे? यहां आता है उदयपुर। ये कौन सा आ गया? उदयपुर।
उदयपुर, ठीक है। ये क्रम आप ध्यान रखना, जैसे हम पढ़ेंगे ना कि बागड़ क्या है, वागड़ क्या है, लाट प्रदेश क्या है, गुप्त प्रदेश किसे कहते हैं, पाताल देश कौन सा है, पुष्प क्षेत्र किसे कहते हैं। तो यहां पर कौन सा आएगा? बागड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर। तो अपने याद कर रखा कि ये पास पास में आते हैं। इसका पहले नाम था बागड़, बिंदी लगी हुई नहीं है, बागड़ है। पढ़ा है ना आपने कि बागड़ की मीरा गौरी बाई है, बागड़ में जो संत हुए थे संत मावजी है, ठीक है ना। तो ये क्रम आप ध्यान रखना। आगे देखो ये कौन सा आ गया है? उदयपुर। उदयपुर के बाद में चार नंबर कौन सा आएगा? सिरोही। यहां पर कौन सा आने वाला है? सिरोही। चार नंबर हो गया। और पांच नंबर क्या यहां पे? जालोर। यहां पर कौन सा आ गया? जालोर। और छह नंबर यहां पे कौन सा है? बाड़मेर। यहां पे कौन सा आ गया? बाड़मेर। देखो अगर हम बात करते हैं राजस्थान के जिलों की, तो राजस्थान में जो गुजरात है सर्वाधिक सीमा कौन सा बनाता है? उदयपुर। उदयपुर सर्वाधिक सीमा बनाता है गुजरात से, ऐसा आपको ध्यान रखना है। और सबसे कम सीमा बनाता है बाड़मेर। कौन सा? बाड़मेर। बाड़मेर न्यूनतम सीमा बनाता है गुजरात से। क्या इतना बता दोगे? राजस्थान का आपको याद हो गया है। अब देखो पहले ऐसा करता हूं मैं सारे जिले लिख देता हूं और फिर हम ट्रिक देख लेंगे और कौन कौन से हैं गुजरात के। पहले यहां पर है दाहोद, क्या नाम है? दाहोद। पहले दाहोद है, ठीक है। दो नंबर यहां पर है माही सागर, क्या नाम है? माही सागर। दो नंबर है माही सागर, माही सागर हो गया। और तीन नंबर यहां पे ये है अरावली, क्या नाम है? अरावली। जिले का नाम है अरावली, क्या नाम है? अरावली। अरावली आ गया, ठीक है। और जो अरावली है इसके बाद में यहां पर है साबरकांठा, क्या नाम है? कांटा। ये है साबरकांठा, साबरकांठा, ठीक है। और साबरकांठा से ऊपर यहां पर यहां है बनासकांठा, यहां पर क्या है? बनासकांठा, यह है बनासकांठा, ठीक है। और फिर छह नंबर लास्ट में है कच्छ, यहां पर कौन सा आ गया? कच्छ। आपने पढ़ा ना कच्छ का रण है, ठीक है। तो कच्छ जिला है कहां का? गुजरात का। तो ऐसे आपको याद करना पड़ेगा कि छह अपने हो गए हैं और छह किसके हो गए हैं? गुजरात के, ठीक है। तो कर लो आप याद, तो ट्रिक देख लेते हैं ताकि आपको जल्दी याद हो जाए। चलो भाई ये तो सारा लिखा हुआ है किताबों में, यहां किस लिए आए हो? याद करने के लिए आए हो, याद करके जाना है, ठीक है। देखो आप जानते हो गुजरात से बन जाएगा गुज्जर, जानते हो गुज्जर? कौन सा गुज्जर? हाँ मेला, मेला लगाएंगे लोग यहाँ पे, ठीक है। अगर आपने मेला फिल्म नहीं देखी है ना तो कुछ भी नहीं देखा।
जिन्होंने देखी है वो तो जानते हैं कि गुज्जर डाकू था एक गुज्जर, ठीक है। अच्छा, उस फिल्म में क्या होता है कि जो गुज्जर है वो पहाड़ी के पास में जो समुद्र है वहां पे स्नान करता है ना, और रूपा आती है वहां पे, रूपा को गिरा देता है। तो आज आके आप देख लेना मेला, फिर आपको जल्दी याद होगा, ठीक है। चलो अब ऐसा करते हैं कि हम याद करते हैं गुज्जर से। तो गुज्जर पहले क्या कर रहा है, पहले होद में नहा रहा है। किसमें नहा रहा है वो? होद में। पहले क्या आ गया है? होद, लिखा है ना होद। अब गुज्जर तो डाकू है, होद में मजा आएगा नहीं, ठीक है ना, गोली में मजा नहीं आता उसको। किसमें आता है? बम, बम मंगाता है ना वो, दो करोड़ के बम लेके आयो है, ऐसे वो बीजता है उसे संतरे को, संतरा है ना फट जाता है। देखा फिल्म आपने? ठीक है। तो याद कर लो कि गुज्जर है और पहले किसमें नहा रहा है? होद में। होद में मजा नहीं आया, कहां चला गया? सागर में। और किस सागर में? माए सागर में। फिर आराम से माए सागर में नहा रहा था, नहाते नहाते थक गया और बाद में रूपा आ गई थी, ठीक है। और रूपा कहां थी? अरावली पे। रूपा के पास गया, कहां पे? अरावली। अब इसको कौन समझाए गुज्जर को कि तू नहा रहा है, तेरे पैर नंगे हैं, तू अरावली पे जाएगा तो तेरे कांटे चुभ जाएंगे, चुभेंगे कांटे। तो पहले होद में नहा रहा था, फिर सागर में नहाया और फिर कहां चढ़ गया? अरावली पे। अरावली पे दो कांटे चुभ गए और एक कांटा का नाम तो क्या है? बनास कांटा। और एक का नाम क्या है? पहले क्या है? साबर कांटा और बाद में क्या है? बनास कांटा। ध्यान रखोगे, गुज्जर से गुजरात कितने कांटे? दो कांटे। कांटों के नाम ध्यान रखना, कांटों के भी नाम है। पहला कौन सा है? बनास कांटा। और दूसरा कौन सा है? पहला साबर कांटा, दूसरा बनास कांटा। ये मैं आपको बता दूंगा, नदियों के हिसाब से है, अभी हम पढ़ने वाले हैं। अच्छा, अब उसके पैर में कांटा क्यों चुभ गया? क्योंकि पैर कैसा था? कच्चा था। अरे पैर तो कच्चे होते हैं, चप्पल पहनी थी सी, लेकिन क्या ऐसे चला गया? तो पैर कैसे थे उसके? कच्चे थे। याद हमने किया कि गुज्जर पहले होद में नहा रहा था, फिर सागर में, फिर अरावली पे चढ़ गया, दो कांटे चुभ गए। पहला कौन सा? साबर कांटा, बाद में बनास कांटा। क्यों चुभ गए? पैर कच्चे थे। और हम क्या है? बच्चे हैं, हमने याद कर लिया है, देखो कंप्लीट याद हो गया ना, ठीक है। अब एक बार है ना यहां देखना आप, एक बार देखो आप, अगर हम बात करते हैं कि यहां पे, यहां पे जो कांटे हैं ना, वो कांटे छोटे नहीं है, एक कांटा बहुत लंबा है। कौन सा? बनास कांटा। तो यहां पे ये जो बनास कांटा ये क्या है? लंबा है, मतलब सर्वाधिक सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है गुजरात का? बनास कांटा। समझ गए आप? ठीक है। और याद कर लो सबसे छोटा कौन सा है? कच्छ। क्षेत्रफल बता रहा हूं मैं आपको, लंबाई बता रहा हूं, सबसे छोटी लंबाई मतलब न्यूनतम लंबाई राजस्थान से कौन सा जिला बनाता है? कच्छ बनाता है। क्या इतना आपको याद हो गया है? अब मैं आपको नदियों के हिसाब से बता रहा हूं, आपको और समझ में आएगा। देखो ये जो बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, यहां से एक नदी आती है माही। कौन सी आती है? माही। देख लो ये माही सागर बन गया, हो गया ना, ठीक है। फिर यहां पर अपनी अरावली पर्वतमाला है, क्या है? अरावली, तो नाम क्या है? अरावली। फिर देखो उदयपुर से नदी आती है, देखो ये उदयपुर है, यहां से आती है साबरमती। साबरमती आश्रम का नाम सुना है गुजरात में, इसी नदी के पास में है। अहमदाबाद है, इसी के पास में, आपको ध्यान रखना है। साबरमती नदी है वो उदयपुर से निकलती है, और देखो इसका नाम क्या हो गया है? साबरकाटा। और सिरोही में यहां से एक नदी निकलती है, उसका नाम है पश्चिमी बनास। एक तो बनास नदी है खमनोर की पहाड़ियों से, वो अलग है, इसका नाम है पश्चिमी बनास। क्या नाम है? पश्चिमी बनास। कहां से निकलती है? सिरोही से। नाम क्या हो गया है? बनास, बनास काटा हो गया। तो नदियों के नाम पे ऐसा आपको ध्यान रखना है, माही सागर, और यहाँ पे साबरकाटा, और यहाँ पे बनास काटा। अब मैं आपको मैप दिखा देता हूं। देखो ये गुजरात आ गया है, गुजरात आ गया था। राजस्थान कहां से स्टार्ट होता है तो हम बात करेंगे यहां से। ये कौन सा आ गया? दाहोद। और ये है माही सागर। क्या नाम है? माही सागर। यहां लिखा है मही सागर। अजय नदी का नाम माही है, क्या नाम है? माही, तो माही सागर, ठीक है। आगे यहाँ पे अरावली होता है, क्या होता है? अरावली। आप ध्यान रखना यहाँ पर कौन सा आ गया? अरावली। फिर कौन सा है? साबरकाटा। फिर कौन सा है? बनासकांठा। और फिर देखो ये थोड़ा सा पार्ट किसका आता है? कच्छ वाला। बस यही तो जिले हैं, कहां के? गुजरात के। तो हमने कंप्लीट याद किया है कि राजस्थान है, राजस्थान के पास में पांच राज्य है। कितने राज्य है? पांच। 4850 किलोमीटर सीमा बनाते हैं ये पांच राज्य राजस्थान से। उसे कहते हैं अंतरराज्य सीमा। पांच राज्यों में ऊपर से अगर हम बात करें तो पंजाब 89 किलोमीटर हमने याद किया है, फिर हरियाणा आ गया बारह सौ बासठ, फिर यूपी आठ सौ सतहत्तर, बाद में मध्य प्रदेश 1600 और गुजरात 1022। अब भी याद नहीं होगा तो अगर फिर वर्मा जी आए वो आपको याद करवा सकते हैं, और कोई याद करवा नहीं सकता। मैंने तो पूरी कोशिश की आपको याद करवाने की, और मेरे हिसाब से आपने याद कर लिए होंगे। अब क्या कर लेते हैं, रीड आउट कर लेते हैं।
चलो अब हम रीड आउट कर लेते हैं, निकालो आप नोट्स। और ऑनलाइन वालों को भी क्या करना है, नोट्स निकालने हैं, उनको भी क्या करना है, रीड आउट तो करना ही है। हमने सिस्टम क्या किया है कि इसे अपने ऐप में क्या होगा कि ये जो हम नोट्स आपको बता रहे हैं ना, ऐसे नोट्स वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी और पीडीएफ को क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे, फोटोकॉपी निकाल लिए और आप ही की तरह आगे से बैठ जाएंगे, पूरा पढ़ लिया, आप क्या कर लेंगे, रीड आउट कर लेंगे। मतलब आप ऑफलाइन क्लास में ही हो, ऐसा कहाँ हो जाएगा, ऑनलाइन में। ऐसा और जगह है नहीं, वहाँ डाउनलोड आप कर नहीं सकते, लिखो पहले तो छः महीने तो लिखने में चला जाएगा। अब ऐसा यहाँ पर है नहीं, लिखना तो कुछ है नहीं, केवल क्या करना है, नोट्स निकाल लो और यहाँ पे पढ़ते रहो। मतलब आपके जो ऐसे छोटे भाई जो यहाँ पे आ नहीं सकते अभी, बड़ी बहन शादी हो गई है, बच्चे हो गए, नहीं आ सकते, तो इनके लिए क्या हमने किया है, ऑनलाइन वाला शुरू किया। ठीक है, आगे देखो आप, तो निकालो आप पेज नंबर उन्नीस, यहीं से पढ़ रहे हैं ना, ठीक है। देखो घड़ी की दिशा में हम बढ़ रहे थे और पहले क्या आ गया है, पंजाब। तो पंजाब राज्य से राजस्थान के दो जिले सीमा बनाते हैं, करो अंडरलाइन, तथा राजस्थान राज्य के भी दो जिले सीमा राजस्थान से बनाते हैं। पंजाब के भी कितने बनाते हैं, दो, ठीक है। तो हम याद कर लेते हैं, पंजाब के फाजिलका और मुक्तसर, और राजस्थान का गंगानगर और हनुमानगढ़। सारी बातें लिखी हुई है कि सर्वाधिक है कि न्यूनतम है, ठीक है। आगे देखो, आगे कौन सा आ गया, हरियाणा, ठीक है। तो हरियाणा के कितने हैं, सात, अपने भी कितने हैं, सात, ठीक है। मैंने जो क्रम लिखा रखा है ना, आपको बताया था, वो आप जो ये मैप देखोगे ना, इस मैप में आपको पूरा क्रम मिलने वाला है। सेम जो बता रखा है कंप्लीट वो यहाँ पे मिलने वाला है। यहाँ तो मैंने ऐसे लिख दी है। आगे देखो, तो पहले सिरसा, हिसार, फतेहाबाद, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात, ठीक है। फिर आगे देखो आप राजस्थान में हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर, भरतपुर। फिर कौन सा आ गया है, उत्तर प्रदेश। अब देखो उत्तर प्रदेश में आप कितने उत्तर प्रदेश के, दो, अपने कितने, दो, ठीक है, आगरा और मथुरा, और राजस्थान का भरतपुर और धौलपुर, ठीक है। आगे देखो आप मध्य प्रदेश राज्य के कितने, दस, अपने भी कितने, दस। तो मुरैना है, श्योपुर है, शिवपुरी है, गुना है, राजगढ़ है, अग्रमालवा है, रतलाम है, नीमच है, मंदसौर है और झाबुआ है, ठीक है। राजस्थान में धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा, बारा, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, भीलवाड़ा और बांसवाड़ा।
फिर गुजरात आ गया, और गुजरात के कितने हैं? छह, अपने भी छह। दाहोद है, माई सागर है, अरावली है, बनासकांठा है, साबरकांठा है, और कौन सा हो गया? कच्छ। फिर देखो राजस्थान में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर। ऐसे आपको कंप्लीट याद करने हैं। देखो जी, याद करना क्या है आपको, कंप्लीट राजस्थान के वो जिले जो अन्य राज्यों से सीमा लगाते हैं याद करने ही पड़ेंगे। अब फिर हम क्या करेंगे, कल आते पढ़ने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा, वो इससे भी ऐसा मानो कि वो तो आपको याद करनी ही पड़ेगी क्योंकि वहां से क्वेश्चन अधिक आते हैं। राजस्थान के चार जिले बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर, ये चार जिले ना ये पाकिस्तान से सीमा बनाते हैं। ये वाला काल हम मतलब कल कर लेंगे इसे, लेकिन अभी आप ध्यान रखो, एक तो आप ऐसा करना कि अलग अलग राज्यों का कौन कौन से जिले आते हैं याद कर लेना एक बार, मतलब याद तो हो गई जी आपको, बस एक बार रीड आउट कर लेना। राजस्थान के तो आपको याद करना ही है, फिर थोड़ा ये देख लेना कि सर्वाधिक सीमा कौन सा बनाता है, न्यूनतम कौन सा बनाता है, कौन सा राज्य किस दिशा में आता है, कितनी सीमा बनी हुई है, सर्वाधिक मध्य प्रदेश की है, सबसे कम पंजाब की है। इस तरह से आपको पढ़ना है। और फिर हम क्या करेंगे, और कल आते हम क्या करेंगे, अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसके बारे में देखने वाले हैं। इस तरह से आपको ना कंप्लीट एक एक टॉपिक हम पढ़ते जाएंगे। और श्याम जी से आपको नोट्स ले लेने नेक्स्ट वाले, राजस्थान का वर्तमान स्वरूप पहले वो पढ़ लेते हैं ताकि आपको पता चल जाएगा कि तैंतीस जिले बने ना वो कैसे बने। समझ गए आप? ठीक है, चलो थैंक यू।